हम अपने इस टुटोरियल में देखेंगे कि हम किस मेनू, सब मेनू, पेजिस और ब्लोगोस्ट अपने वर्डप्रस वेबसाइट में एड कर सकते हैं तो जैसा कि आप पहले देख रहे हैं यहां पर आपको कोई भी पेज एड नहीं है इसलिए आपको इहां पर नोट फार्म देख रहा है और सिंप्ली आपको एक ओम लिंक दिख रहा है जो इस टीम कर डिफोर्ट लिंग के और आपको उसके इलाव कोई भी मेनू नहीं देख तो आप किस तरह पेजीज एड कर सकते हैं पेज में कंटेंट कैसे एड कर सकते हैं किस तरह ब्लोग एड कर सकते हैं किस तरह मेन्यू एड कर सकते हैं और किस तरह सब मेन्यू एड कर सकते हैं आईए हम इस वर इस मेमू में देखते हैं अब हम क्लिक करेंगे डैशबोर्ट डेशबोर्ट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले हम पेजीज एड करना नहीं करेंगे तो हम डेशबोर्ट पे जाने के बाद पेजीज में जाएंगे और इस एड नियू पे क्लिक करेंगे जब आप Add New पे क्लिक करेंगे तो हमें ये स्क्रीन दिखाए देखे इसमें आप सबसे पहले अपने पेज का पाटल आड कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं हो और यहां पर उसकी description लिखेंगे अपने home page भी हम जो भी content भी खाना चाहते हैं हम यहां पर लिखेंगे इस तरह हम अपने home page पे कोई भी content लिख सकते हैं चाहे तो आप image add कर सकते हैं add media को use करके content को बॉल कर सकते हैं italic कर सकते हैं और कुछ भी जो भी आप add करना चाहते हैं अपने home page पे आप यहां से add कर सकते हैं देखने के लिए कि क्या changes हुए आप preview पे click करें तो आपको इस page का content दिख जाएगा देख़ी जैसा कि आपको दिख रहा है कि यहां पर आपने जो भी content लिखा था वो आपको show होने लग क्या अब इस content को save करने के लिए और publish करने के लिए publish पर click करने के बाद अगर आप इसमे उसके बाद जब भी आप उसमें नया content add करते हैं आपको update को क्लिक करने को होता है इसी तरह अब इस website खॉम दूसरे tab में open कर लेते हैं ताकि आप differences देख सके तो अब हमने यह open किया यह इस तरह क्यों आ रहा है यह मैं आपको बगाता है यह default था और यह जो अब आपने add किया अब हमें menus क्रियेट करने के लिए आप एक नया menu क्रियेट करेंगे पाइड इफोल्ट आप जो भी menu क्रियेट करते हैं वो इस default theme में add होते रहते हैं होते रहते हैं इसके लिए हम पहले और pages add करते हैं और आपको differences दिकाते हैं मानिये हमने एक menu add करना और अपने option में जिस पर यह वला content केगा तो हम उसको नाम देते हैं menu 1 और यहाँ पर content में लिखते हैं नो क्लिको और publish publish पर दवाई एड न्यू बटन अगें यहाँ पर menu 2 और उसकी description आप लिखते हैं क्लिक करिए publish button पर इसी तरह add new पर आप कितने भी pages आड़ कर सकते हैं अपने website पर जैसे contact us about us money आपने यहाँ पर add करना एक page अबाउट इस तरह हमने about us page बना दिया है इसी तरह हम जितने भी page चाहिए हम add कर सकते हैं आप publish पर किर कीजिए अब अपनी website पर जाके देखिए क्या difference दिख रहा है आपको सारे pages दिखेंगे यहाँ और उनका कोई order नहीं है मेन्यू के throughset पर सकते हैं मेन्यू में जाने के लिए हम appearance में जाएंगे और मेन्यू को क्लिक करेंगे अब यहाँ पर जाने के बाद आप एक नया मेन्यू क्रिएट कीजिए अपने के साफ से हमने इसको क्रिएट किया और इसे नाम देती है मेन मेन्यू क्लिक करेंगे create मेन्यू पर अब इस मेन्यू में आप जैसे भी देख रहे हैं कि कोई भी मेन्यू एटम एड नहीं है तो और जुए नैप बिकेद यूद में आपको चाहिए आप उसी और में इसमें एड़ कर सकते हैं सपोस्ज हमने एड़ किया मेन्यू बन डिके तर हम चाहते हैं कि मैन्यूत द दिखे मैन्यू टू बिके तो आप इस ओडर को साइठ कर सकते हैं इसे ड्रेग करके और जिस भी माँ पर इसे drop करते हैं अब से save पडू किजी है अभी भी आपको वहां कोई difference नहीं देखिए का क्यों को नहीं देखिए हैं? refresh किए अब हमारा प्राइमरी मेन्यू में हमें किस मेन्यू का और करना हो सकता है कि हमने बहुत से मेन्यू क्रेट किया हुआ है एक यहां के लिए मैन्यू बार क्रेट किया हुआ है टॉप मैन्यू में जैसा कि हम सोचल लिंग्स दिखाने के लिए कर देते हैं मानियो और हमने प्राइमरी मेन्यू में भी अलग मैन्यू राट करना तो यह पॉसिपल है कि हमारे पास बहुत सर पड़ेगा और फिर करना पड़ेगा से मैंनु अब आप देखिया आप को चेंगे इस दीखेंगे आपने तब से पहले अपने इसके नीचे और pages add करने हैं, तो वो हम किस तरह करेंगे, same pages में जाकर, हम यहां पर submenu की तरह उसे add करना चाहिए, तो और create करेंगे, submenu, one, publish, add new, publish इस तरह आप आड़ कर सकते हैं आप ना कोई भी कंटेंट और उसे पब्लिश कर सकते हैं अब आपको इन्हें शो करवाने के सबमेन से हैं बाल लीजाय आपको सबमेनू 1 के अंटर चाहिए अदर चाहिए सबमेनू 1 1 को submenu 2 को submenu 3 को add करने के बाद आप देखने हैं यहां नीचे वो add हो चुके है अब आप इनका order select कर सकते हैं जैसे भी आपको दिखाना है मानिए submenu 1 हमें किसके अंडर दिखाना है menu 1 के तो आप इसे menu 1 के नीचे लेकर जाएं और थोड़ सा right को लिए देखें यह आपको hierarchy की आगे लिए मतलब अब submenu 1 उसका child बन चुका और menu 1 उसका parent इसे दर आप menu 2 को add कर सकते है और menu 3 को add कर सकते है menu 2 के अंडर और इसे आप save कर सकते हैं और देखें यहां पर change जो आप इसके ओपर लेकर जाएंगे तो आपको submenu 1 दिख रहा है submenu 2 दिख रहा है menu 2 के अंडर submenu 3 दिख रहा है अब मानिए आप चाहते हैं कि menu 1 के अंडर submenu 1 आए और submenu के अंडर submenu 2 आए तो उसके लिए फिर आप क्या करेंगे submenu 2 को इसका चाहिश बना देंगे इधर ड्रैग करके और इसपे save पर क्लिक कीजिए और refresh करना है menu 1 के अंडर आ रहा है submenu 1 के अंडर आ रहा है submenu 1 के अंडर आ रहा है submenu 2 तो इस तरह आप कितने भी menu's, submenu's add कर सकते हैं और pages add कर सकते हैं अब मालिया हमें add करना है blog page, तो blog page के अंडर क्या होता है हमारे बहुत सारे posts होते हैं जो भी हम post करते हैं सारे किस के अंडर आता है blog page करना है सबसे पहले blog नाम से category create करना है तो हम post पर जाएंगे और एक category create करेंगे categories पर जाकर मालिये blog , ब्लॉग एड करना है हमें, और सिंप्ली एड करना है haber izquierdo, यहां पर आपका देखिए अब हमें इसके अंडर क्या करने हैं, पोस्ट अड़ करने हैं, तो हम जाएंगे अड़ में उपर, और यहां पर डालेंगे पोस्ट वाण, अब आप इसे कौन से ब्लॉग के अंडर शो करवाना चाहते हैं, वो यहां पर आपने जैसे एकी कैटेगरी अड़ किया है, आप उत जोन से भी पोस्ट को जिस भी कैटेगरी के अंडर दिखाना है, आप उसे चेक कर लीजिए, यहां से, हमने ब्लॉग सिलेक्ट किया, और यहां से हमने उसका फीचर्ड इमेज, फीचर्ड इमेज इसके होता है, अब मालीजे उसकी हैटर इमेज आप अलग दिखाना चाहते हैं या उसके साइड में घंड जो है उसका डूसरा दिखाने जाएर इमें, वह हो फीच़र इमेज इसी जरह से है हम इसको block के अंडर चाहते हैं तो block को click किया हैं यहां से categories में जाकर और feature image हमने select कर दी यह बारी set feature image, click करना है publish publish पे click करने के बाद अभी भी यहां पर कोई change नहीं होगा क्योंकि यहां पर हमने अभी block category add नहीं की तो block category add करने के लिए हमें फिर से कहा जाना पड़ेगा menus में हम जाएंगे appearance then menus आप यहां से आप option देख रहे हैं कौन-कौन से pages add कर सकते हैं आप अपने menu को post add कर सकते हैं category add कर सकते हैं custom link क्या होता है आप मानिए कि आपने followers का एक link बनाया और आप चाहते हैं कि यह आपके facebook पे या फिर कहीं पे भी redirect हो जाए तो आप वहां पर इस जगर पर आप उसका URL डाल सकते हैं तो मानिए मैं किसी पे redirect नहीं करवाना जाते हैं उस entry में hash डाल रही हूं ताकि hash डालने से वह उसी page पर ही रहेगा जिसकी page पर है वो redirect नहीं होगा तो इसको add to menu पर क्लिक करने हैं यह आ गया follows अब आपने add करना है category blog तो अब हम किसमे होगा categories में तो हम categories में जाएंगे और blog पर क्लिक करेंगे और add to menu अगर आपको यहाँ category नहीं दीख रही तो आप view all पर क्लिक करेंगे तो आपको सारी categories show हो जाएगे अब आपको structure decide करना है अभी इसको save पर क्लिक कीजिए और आप यहाँ पर देखिए आपको किस तरह से show हो यह आप देख रहे हैं अब मानिये मुझे blog पहले जाए फिर मुझे follows ची और फिर मुझे about us ची है तो मैं वह यहाँ से change कर सकते हो blog को मैंने ऊपर किया फिर मैंने follows किया और फिर मैंने about us किया save अब इसे refresh किया अब देखिए about us पर क्लिक करेंगे तो about us वाले page पर चला जाएगा menu 1 पर submenu 1 submenu 2 इस पर भी आप क्लिक करेंगे वो उस page पर चला जाएगा इस तरह से और followers पर अभी हमने कोई link की दिया hash किया तो कुछ जिस पी page पहोगा उसी page पर रहेगा अब मानी हमने Bleug, लूग चांदा रमाथ ृतो टो पुस्ट व attached हिए थinator, जैसी यह हमारा lou वेश पुस्ट वन नेच याया और वूश्ट वोपर है जैससे अप्नाइख बर आलते रहेंग ? आप पुलाने post के लिए यह वाला thumbnail set के लो तो वो उसका शो हो रहा है फीचरी में अब आप इसका यहां से content देख सकते हैं आप आप इस post one पर जाना जाते हैं तो post one देख सकते हैं किस तरह आप अपने website में menus, sub menus, blog और pages add कर सकते हैं thanks for watching, hope you like it, please do not forget to like, subscribe and comment on my website, bye bye